India News देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ रिजवाना। जब आप लोगों से जुड़ते हैं तो लोग भी आपसे जुड़ते हैं। इसी तरह कांग्रेस नेता राहुल गांधी भी भारत जोड़ो यात्रा करके जमीनी हकीकत को जानने में जुट गए हैं। वो लगातार चलते ही जा रहे हैं। वो मजरूह सुल्तानपुरी का एक शेर तो आपने जरूर ही सुना होगा, मैं अकेला ही चला था जानिबे मंजिल मगर लोग साथ आते गए और कारवां बनता गया। ये शेर ऐसा लगता है कि राहुल गांधी के लिए ही बनाया गया था, लेकिन उनकी इस यात्रा के चर्चे बहुत ज्यादा हैं, चाहे उनके बयानों के हैं और चाहे उनकी टी शर्ट के जो वो रोज यात्रा के दौरान पहनते हैं। अब आप ये सोचेंगे कि राहुल के कपड़ों से भी लोगों को परेशानी हो सकती है, तो बिल्कुल है। वो कैसे, चलिए बताते हैं। इस बार हरियाणा के कृषि मंत्री जेपी दलाल ने सवाल उठाए हैं। उन्होंने कहा है कि मैं जहां जहां भी जाता हूं वहां लोग एक सवाल जरूर पूछते हैं, सर्दी के मौसम में ऐसी कौन सी दवाई राहुल जी खाते हैं कि हाफ टी शर्ट में भी उन्हें ठंड नहीं लगती। अगर ये फॉर्मूला हमारे सैनिकों को जो हिमालय पर रहते हैं मिल जाए तो देश के प्रति उनका अच्छा योगदान हो जाएगा। वहीं कांग्रेस नेता ने भाजपा के मंत्री के सवाल का जवाब दिया। उन्होंने कहा कि उनकी मोटी चमड़ी है इसलिए उन्हें ठंड नहीं लगती, मैं इसका क्या जवाब दूं। इससे पहले भी भाजपा ने उनकी टी शर्ट पर सवाल उठाए थे। उनकी फोटो के साथ लिखा था, भारत देखो इकतालीस हजार की शर्ट, जिस पर विवाद भी हुआ था। जेपी दलाल ने कहा, मैं देखता हूं कि भारत जोड़ो यात्रा में बाकी सब लोग गर्म कपड़ों में रहते हैं और वो अकेले ऐसे नेता हैं जो ठिठुरती हुई सर्दी में भी टी शर्ट पहने हुए होते हैं। मुझे लगता है कि जरूर उनके पास कोई फॉर्मूला होगा, उन्हें इस देश की सेना को फॉर्मूला दे देना चाहिए। तो अब आपको ये बताते हैं कि राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा कितने दिन पुरानी हो चुकी है। कन्याकुमारी से शुरू हुई भारत जोड़ो यात्रा को 107 दिन पूरे हो चुके हैं। तब से राहुल व्हाइट रंग की टी शर्ट पहने रहे हैं। उनकी यात्रा सुबह 6 बजे से शुरू होती है, जिस वक्त काफी धुंध होता है, तापमान काफी कम रहता है। हरियाणा में यात्रा करते वक्त यहाँ के नेता भूपेंद्र हुड्डा, रणदीप सुरजेवाला और कुमारी शैलजा भी जैकेट और मफलर पहने दिखी, लेकिन राहुल सिर्फ टी शर्ट में चल रहे थे। राहुल गांधी को 2 दिन पहले नूह मेवात जिले में पूर्व सैनिकों ने आर्मी जैकेट गिफ्ट की। हाफ बाजू की जैकेट राहुल गांधी ने ज्यादा देर नहीं पहनी। उनकी यात्रा ने नूह में ब्रेक लिया, इसके बाद फिर पैदल निकले और राहुल गांधी ने जैकेट उतार दी। हरियाणा के रोहतक में कांग्रेसी नेता और पूर्व गृह मंत्री सुभाष बत्रा ने कहा कि कृषि मंत्री जेपी दलाल ने राहुल गांधी की टी शर्ट पहनने पर सवाल उठाए हैं। वो अभी भी मंत्री बने हैं, मैं 25 साल पहले मंत्री बना था। जेपी की औकात क्या है जो राहुल के बारे में ये सब कह रहे हैं? कौन सी दवाई खाते हैं? वो खुद केमिस्ट की दुकान पर जाकर पूछकर खुद खा लें। यहाँ पूर्व गृह मंत्री सुभाष बत्रा ने जमकर राहुल गांधी की तरफदारी की। राहुल गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा रोकने से इनकार भी कर दिया है। हरियाणा के नूह में उन्होंने कहा, केंद्र सरकार ने अब नया फॉर्मूला निकाला है कि मुझे चिट्ठी लिखी है कि मास्क लगाओ, कोविड फैल रहा है। ये सब यात्रा रोकने के हथकंडे हैं। राहुल गांधी ने ऐसा कहा। हिंदुस्तान की सच्चाई ये है, लोग डर गए हैं, हमारी यात्रा कश्मीर तक जाएगी। वहीं राहुल गांधी के यात्रा रोकने से इनकार के बाद कांग्रेस ने ये फैसला लिया है कि राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा अब सभी यात्री जो है उसमें मास्क पहने हुए आपको नजर आएंगे, यानी कि मास्क पहनेंगे। कुल मिलाकर राहुल गांधी का कहना है कि हर दुआ असर कर रही है, हर आशीर्वाद से बल मिल रहा है। यात्रा लंबी है और ये भी नहीं कह सकते कि आसान है, न मेरे लिए न मेरे सहयात्रियों के लिए, मगर देशवासियों का इतना प्यार हमारी ताकत बन गया है और जो पैरों को स्फूर्ति दे रहा है और मन को शक्ति दे रहा है। ये शब्द हैं राहुल गांधी के, यानी कि उनको स्फूर्ति और शक्ति और बल मिल रहा है, जैसे कि लोग उनके साथ चल रहे हैं। bharat jodo yatra से ऐसी ही खबरें आपको देते रहेंगे, दिखाते रहेंगे, सुनाते रहेंगे और आप देखते रहिए और बने रहिए India News के साथ।